युवक के सिर से गोली मारकर हत्या, पुल के पास सड़क किनारे मिली लाश, क्षेत्र में फैली सनसनी। साल के अंतिम दिन युवक के सिर में गोली मारकर हत्या। एसपी धवल जायसवाल ने घटनास्थल का किया निरीक्षण। सपहा कुशीनगर थाना क्षेत्र के कसिया तुर्कपट्टी मार्ग पर स्थित खरदर पुल के पास बदमाशों ने एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी है। मौके पर पहुँची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच पड़ताल शुरू कर दी है। मिली जानकारी के मुताबिक कसिया थाना क्षेत्र में कसिया तुर्कपट्टी मार्ग पर खरदर पुल के पास रविवार की देर रात एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी गई। उसके सिर में दो गोलियाँ मारी गई थी। मृतक केला किसान रविवार की रात वार्ड नंबर तीन निवासी फुल फल व्यवसायी सतीश यादव, तीस वर्षीय पुत्र राधे श्याम यादव किस काम से तुर्कपट्टी गया हुआ था? किसी काम से तुर्कपट्टी गया हुआ था। रात करीब साढ़े दस बजे खरदर पुल के बस बदमाशों ने सतीश के सिर से गोली मारकर सतीश के सिर में गोली मारकर हत्या कर दी है। आपको बता दें कि पुलिस ने उनकी बाइक सड़क के एक तरफ और शव को दूसरी तरफ पड़ा मिला है। मिली जानकारी के अनुसार रविवार की देर रात करीब साढ़े दस बजे सतीश यादव, तीस वर्षीय पुत्र राधेश्याम यादव निवासी वार्ड नंबर तीन संत गाडगे नगर सपहा नौका टोला तुर्कपट्टी से वापस घर आ रहे थे। चलने से पूर्व उन्होंने गाँव के अपने दोस्त को फोन कर आने की सूचना दी। इसके बाद चंद मिनट बाद ही उन्होंने फोन किया और बदमाशों द्वारा पूछे गए और बदमाशों द्वारा पीछा किए जाने की सूचना दी। जब तक गांव के उनके दोस्त व परिजन मौके पर पहुंचते, इससे पहले ही बदमाशों ने खरदर पुल के पास पीछा कर सतीश के सिर में गोली मार दिया। इससे सतीश की मौके पर ही मौत हो गई। एसपी धवल जायसवाल ने किया घटनास्थल का निरीक्षण। घटना की सूचना पर पुलिस अधीक्षक कुशीनगर धवल जायसवाल ने तत्काल मौके पर पहुंचकर जायजा लेते हुए घटनास्थल का निरीक्षण किया और उपस्थित अधिकारियों आवश्यक दिशा निर्देश देते हुए तत्काल अभियोग पंजीकृत करते हुए घटना के शीघ्र अनावरण हेतु निर्देशित किया।
जनपद कुशीनगर के अंतर्गत थाना कसिया क्षेत्र में पुलिस को ये सूचना प्राप्त हुई कि एक व्यक्ति को गोली मार दी गई है। इस सूचना पर तत्काल पुलिस मौके पर पहुँची है और पुलिस के द्वारा यहाँ पर छानबीन की गई है। तो एक व्यक्ति जिसकी पहचान सतीश चंद यादव के रूप में हुई है, उसको खरदर पुल के पास अज्ञात व्यक्तियों के द्वारा गोली मार दी गई है और इस प्रकरण में सतीश चंद यादव की मौके पर ही मृत्यु हो गई है। पुलिस द्वारा शव को कब्जे में ले लिया गया है और इसको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। तहरीर प्राप्त करके सुसंगत धाराओं में मुकदमा पंजीकृत किया जा रहा है। सभी पक्षों की गंभीरता से जांच करके अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है।